इस्ज़बुल्ला और इस्ज़एली सेना इसराल लेबनान सीमा पर करीब रोजाना गोलीबारी कर रहे हैं एक बार फिर इसकी बिहानक तस्वीर शनिवार को देखने मिले लेबनान की ओर से बीटे दिन कई ओपरेशनों को अन्जाम दिया गया इस्ज़बुल्ला लडाकों ने अल एहमदी और कैफर रुमाने शहरों समेथ कई लिबनानी शहरों पर इस्ज़एली हमले का जवाब दिया तड़के ही लडाकों ने कमान सम्हालते हुए उत्तरी कमान के मुख्याले और एक्यावन में डिवीजन के रसत देश के इंशाना बनाया समोन दावा किया कि अमियाहत पर दरजनों ग्रेट टाइप के रॉकेट भी दागे इससे उत्तरी इसराइल की आग अलग बस्तियों में सायरें बजने लगी जिन में अविविम, हैलिफलेट, सफद, हमूका, डाल्टन और बीरियाह के शहर सामिल है वह हिजगुला की एंटी आर्मर यूनिट ने इसराइल की रुवेशियात अल आलम मिलिटरी साइट को जिबदीन मिलिटरी साइट से जोडने वाली सड़क एक इसराइली मरकबा टाउन को एंटी टैंक गाइडेड रॉकेट से उड़ाया दावा है कि ये सटीक हमला टैंक पर निशाना बना कर किया गया था जिससे वह तुरंत आप के हवाले हो गया और जल कर खाक हो गया समून ने दावा किया कि दोनों हमले अल एहमदिया शहर में इसराइली हमलों के जवाब में हुए यही नहीं करतिरोध ने तबराया जील के पश्चिम में अमियाद के तक्षिम में एली फ्लेट पर हमला किया दरजनों ग्रेट टाइट के रॉकेट एक इसराइली बेस की और दावे गए जिसमें 282 आर्टिलिरी बिगेट गोलान का मुख्याले हैं यह बिगेड अपने हतियारों के लिए मुख्याले और भंडारन सुविधा के रूप में बेस का उग्योग करती है जिसमें तोप खाने और सटीक हमला करने वाले हतियार शामिल है बताया गया कि हमले से कई इसराइली बस्तियों में सायरन बजने लगे इसके लावा हिजबुला की मानव रहित वायू सेना ने माले गोलान बैरकों पर हमला किया बेस की ओर एक तरफा हमला करने वाला ड्रोन लॉंच किया गया इस से सायट किसानिकों और अधिकारियों के ठिकाने और आवसी ये इलाके बुरी तरह प्रभावित हुए जो 810-वी शेत्रिये ब्रिगेट के तहट वहीं लड़ाकों ने 769-वी शेत्रिये ब्रिगेट की स्थापना स्थिती पर एक तरफा हमला किया इस दोरान कई ड्रोनों के जुंड एक साथ लॉंच किये गए जिससे इलाके में जम कर तबाही मचाई बताया जाता है कि ये तीनों हमले कैफर रुमाने शेहर पर इस्राइली आकरमण के जवाब में किये गए वहीं हिजबुला के डिप्टी लीडर नईम कासिम ने नितन्याहों को चेताते हुए कहा कि लेपनान पर पूर्ण पैमाने पर युद्ध से दोनों पक्षों को भारी नुकसान होगा इसराइल की उत्तरी हिस्से में सैकडो हजारों इस्राइली विस्थापित होंगे अगर इसराइल युद्ध छेड़ता है तो हम उसका सामना करेंगे हिजबुला का युद्ध में जाने का कोई इरादा नहीं है हमारा मानना है कि युपयोगी नहीं है यदि वो सोचते हैं कि इस तरह की युद्ध से एक लाख विस्थापित लोग घर लोट सकेंगे तो हम ये चेतावनी देते हैं लाखों और विस्थापितों से निपटने के लिए तयार हैं जब तक युद्ध जारी रहेगा लिबनान से गाजा के लिए हिजबुला का समर्थ ना बना रहे हैं लेकिन उन्होंने अभी तक हमले को बढ़ाने की कोई तारिक नहीं तैकी हाला कि इस पर इसराइली पीमो की ओर से कोई आधिकारी टिपड़ी भी नहीं की गई है इसराइल के रक्षामंत्री योव गैलेंड ने भी कहा है कि इसराइली से ना गाजा में पर भूगा